Class 7 NCERT book Geography Our Environment Chapter 2 Inside Our Earth. Hello childrens, आज हम GEOGRAPHY का सेकंड लेसन करेंगे INSIDE OUR EARTH. अब बच्चों, जैसे कि आप जानते हो कि हमारी जो अर्थ है, जो हमारा प्लानट है अर्थ, जिस पे हम रह रहे हैं, वो एक डायनामिक प्लानट है, है ना। और इसमें हमारा, अ, ये जो प्लानट है अर्थ, ये कॉन्स्टेंटली अंडरगोइंग चेंजेस होते रहते हैं इसमें। अब ठीक है, पृथ्वी के बाहर भी और पृथ्वी के अंदर भी, ठीक है। अब आपने कभी सोचा है कि हमारी जो अर्थ है वो उसके अंदर क्या-क्या है और हमारी जो अर्थ है वो किन चीज़ों से बनी हुई है? तो हे-, हम इस लेसन में यही पढ़ेंगे कि हमारे अर्थ के अंदर क्या है और वो किन-किन चीज़ों से बनी हुई है, ठीक है। Now interior of the earth. Just like an onion, the earth is made up of several concentric layers of layers with one inside another. अब बच्चों, जैसे ये अनियन होता है, है ना, आपने देखा होगा इसमें कई सारी स्लाइसेस होती हैं, है ना, लेयर्स होती हैं इसमें। तो उसी तरीके से हमारे अर्थ में भी लेयर्स बनी हुई होती हैं, ठीक है। और वो लेयर्स कौन सी होती हैं उनके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। तो बच्चों, हमारी अर्थ की जो सबसे फर्स्ट लेयर होती है, ठीक है, उसे कहते हैं क्रस्ट, ठीक है, यानी कि सबसे ऊपरी वाली जो लेयर होती है, अपर मोस्ट लेयर होती है, उसे कहेंगे क्रस्ट। ये सबसे थिन होती है, यानी सबसे पतली होती है ये लेयर, ठीक है। It is about 35 kilometre. ये कितने किलोमीटर की होती है? 35 kilometre on the continental mass, मतलब कि कॉन्टिनेंटल मासेस पे, ठीक है। And only 5 kilometre on the ocean floors. अब जो समुद्री एरिया है, जो, अ, ओशियानिक फ्लोर है, उस पर क्रस्ट की जो लेयर है वो कितने की है? 5 किलोमीटर। और कॉन्टिनेंटल पे, कॉन्टिनेंटल यानी कि जिसपे हम लोग रह रहे हैं, वो होती है 35 किलोमीटर, ठीक है। कॉन्टिनेंटल पे 35 किलोमीटर एंड ओशियानिक पे, ये जो आप देख रहे हो, जैसे ये ओशियानिक क्रस्ट है, है ना, ये कितनी है? ये है 5 किलोमीटर, ठीक है। फिर उसके बाद है main mineral constituent of the continental mass are silica and alumina. अब कॉन्टिनेंटल मास पे जो, अ, क्रस्ट है वो किस किस कॉन्स्टिट्यूएंट से बनी है, किन मिनरल से बनी है? सिलिका और एल्यूमिनिया, जिसे कहा जाता है सियाल, ठीक है, विच मीन्स सी का मतलब हो गया सिलिका एंड आल का मतलब हो गया एल्यूमिनिया, ठीक है। फिर आता है ओशियानिक क्रस्ट पे। अब जो ओशियानिक क्रस्ट है उस पे ये किन किन मिनरल से मिलके बनी है? सिलिका और मैग्नीशियम, ठीक है, यानी जिसे कहा जाता है शॉर्ट में सीमा। सी मीन्स सिलिका, मा मीन्स मैग्नीशियम, ठीक है। Just beneath the crust is the mantle. अब क्रस्ट के ठीक नीचे वाली जो लेयर होती है उसे कहा जाता है मेंटल, ठीक है, which extends up to a depth of 2900 kilometer below the crust, जो कि जिसकी डेप्थ होती है 2900 किलोमीटर, ठीक है। अब जो लास्ट लेयर आती है, सबसे इनर मोस्ट लेयर, जो सबसे अंदर की लेयर होती है ये वाली, इसे कहा जाता है इनर कोर, ठीक है, with a radius of about 3500 kilometre, ठीक है। It is mainly made up of nickel and iron. ये किससे बनी है? निकल और आयरन से, जिसे कहा जाता है शॉर्ट में नाइफ, जिसका मीनिंग है N I means nickel, F E ferrous, यानी कि जिसे कहा जाता है iron. The central core has very high temperature and pressure. अब जो सबसे सेंट्रल कोर होती है वो उसका टेम्परेचर और प्रेशर सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखनी है सारी। ओके, तो बच्चों आपकी बुक में ब्लू बॉक्स दिए गए हैं दो, हम उन्हें ज़रा यहाँ पर आ, एक बारी पढ़ेंगे। The deepest mine in the world, जो सबसे डीपेस्ट माइन है पूरे वर्ल्ड में वो है साउथ अफ्रीका में, ठीक है। It is about four kilometre, four kilometre deep है वो। In search for oil engineers have dug a hole about six kilometre deep. अब जो इंजीनियर्स थे वहाँ के, उन्होंने, उनको लगा कि उनको इतना गहरा खोदने से, ठीक है, लाइक सिक्स किलोमीटर तक खोदने से उनको वहां पर क्या मिलेगा, ऑयल, ठीक है। To reach to the centre of the earth, अब अर्थ के सेंटर पर पहुंचने के लिए, जो कि वैसे भी पॉसिबल नहीं है, ठीक है, जाना, you will have to dig a hole six thousand kilometre. आपको कितना डिग करने की जरूरत है, six thousand kilometre deep on the ocean floor से, ठीक है। फिर उसके बाद आता है the crust forms only one percent of the volume of earth. अब हमारे अर्थ का जो वॉल्यूम है पूरा, उसका सिर्फ वन परसेंट ही क्रस्ट में है, ठीक है। क्रस्ट सिर्फ वन परसेंट है और जो मेंटल है वो कंसिस्ट करता है एटी फोर परसेंट, और जो कोर है वो बना है किससे, फिफ्टीन परसेंट से। Fifteen percent makes the core. The radius of the earth, अब अर्थ की जो रेडियस है वो कितने किलोमीटर है, six thousand three hundred seventy one kilometre, ठीक है। ये सारे आपको crust, mantle, outer core, inner core के जितनी भी लेंथ डेप्थ है इनको आपको याद रखना है, ठीक है।
अब जैसा कि बच्चों आपने पढ़ा कि हमारे कॉन्टिनेंटल और ओशियानिक क्रस्ट पे जो भी हमारा वो मिलके बना है, उसमें मिनरल से मिलके बना है है ना? जैसे कि सियाल हो गया, सीमा हो गया, राइट, नाइफ हो गया। तो यहाँ पर हमें बताया गया है अब रॉक्स एंड मिनरल्स के बारे में, ठीक है? The earth crust is made up of various type of rocks. अब रॉक्स से क्या बना है? हमारी अर्थ की ये जो क्रस्ट है, ठीक है, ये जो बाहर की पूरी लेयर है हमारी अर्थ की, जिसे क्रस्ट कहते हैं, वो मिलके बनी है रॉक्स से। रॉक्स यानी चट्टाने, ठीक है। Any natural mass of mineral matter that makes up of earth crust is called a rock. अब हमारी जो अर्थ क्रस्ट है वो जितने भी मिनरल मैटर से मिलकर के बनी है उनको कहा जाता है रॉक, ठीक है। Rock can be can be of different colour, size and texture. अब जो रॉक्स होते हैं, जो पत्थर होते हैं, जो चट्टाने होती हैं, वो डिफरेंट कलर, साइज और टेक्सचर के हो सकते हैं। ओके, तो अब हम सबसे पहले रॉक्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। अब जो रॉक्स होती हैं वो कितने टाइप की होती हैं? इग्नियस रॉक, सेडिमेंट्री रॉक और मेटामॉर्फिक रॉक, ठीक है। इसमें से सबसे पहले हम इग्नियस रॉक के बारे में पढ़ेंगे। इग्नियस रॉक, अब ये जो इग्नियस वर्ड है ये लैटिन वर्ड है इग्नीस, ठीक है, जिसका मीनिंग है फायर, ठीक है। अब जैसे कि बच्चों आपको इसके मीनिंग से ही पता चल रहा है फायर यानी आग, है ना। तो इसमें क्या होता है, अब ये रॉक कैसे बनती है? हमारी अर्थ के अंदर जो मोल्टन मैग्मा होता है जब वो ठंडा हो जाता है, ठीक है, जैसे कि आप इसमें देख सकते हो, मतलब हमारे अर्थ के अंदर तो बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर प्रेशर की वजह से जो वॉल्केनिक, जो वॉल्केनो होता है, जो ज्वालामुखी फटता है, है ना, तो ऑब्वियस सी बात है बच्चों, हमारे अर्थ के अंदर ये जो इस तरीके से है, ये मोल्ट मेल्ट होने लग जाता है, पिघलने लग जाता है, इसमें आग सी जलती है, ठीक है। तो वही जो मोल्टन मैग्मा होता है वो ठंडा हो जाता है। जब वो ठंडा हो जाता है तो वो कैसा हो जाता है, सॉलिड में कन्वर्ट हो जाता है, और उन्हीं सॉलिड रॉक्स को कहा जाता है इग्नियस रॉक। अब जो इग्नियस रॉक होती हैं वो हमारी प्राइमरी रॉक्स होती हैं, क्योंकि इग्नियस रॉक से ही हमारी बाकी की जो रॉक्स होती हैं वो बनती हैं, ठीक है, इसीलिए इन्हें प्राइमरी रॉक्स भी कहा जाता है। There are two type of igneous rock. अब जो इग्नियस रॉक होती है वो भी दो टाइप की होती है, इंट्रूसिव और एक्सट्रूसिव रॉक्स, ठीक है।
Okay, can you imagine lava coming out from the volcanoes? अब वॉल्केनोज क्या होते हैं? ज्वालामुखी, है ना बच्चों, आपको पता होगा कि ज्वालामुखी फटते हैं, है ना। तो जब वॉल्केनोज होता है तो उसमें से आपने कभी इमेजिन करा है कि लावा बाहर आता है इस तरह से, जैसे आप इस इमेज में देख रहे हो। अब लावा क्या है? अब बच्चों लावा और मैग्मा एक ही चीज है, बट डिफरेंस इसमें क्या है कि जो मैग्मा होता है वो जब तक इनसाइड में, जब तक कि अंदर होता है, ठीक है, मतलब आ, हमारी अर्थ के अंदर रहता है वो जब तक, तब तक उसे मैग्मा कहते हैं। फिर जब वो बाहर आ जाता है, ठीक है, आउटसाइड आ जाता है, तो उसे हम लावा कहते हैं, ठीक है। जब वो बाहर आ जाता है अर्थ से तो उसे क्या कहेंगे? लावा, और जब वो अर्थ के अंदर रहता है तो उसे कहेंगे मैग्मा, ठीक है। Now lava is actually fiery red molten magma coming out from the interior of the earth on its surface. अब हमारी अर्थ के अंदर सरफेस में, ये जैसे आप इस पिक्चर में देख सकते हो, ये क्या है? मैग्मा चैम्बर, ठीक है। जब हमारी अर्थ के इनसाइड में जो सरफेस है, ठीक है, तो उसमें जो मैग्मा होता है उसे कहा जाता है इंट्रूसिव इग्नियस रॉक, ठीक है, और जो बाहर निकल कर आता है उसे कहेंगे लावा, ठीक है। जो बाहर निकल के आएगा उसे लावा और जो अंदर होगा उसे कहेंगे मैग्मा, ठीक है। When this molten lava comes on the earth surface, अब यही लावा जब हमारे अर्थ पर आता है, ठीक है, इट्स रैपिडली कूल्स डाउन, वो तेजी से जब नीचे आता है वो क्या होता है, तेजी से ठंडा होता है और वो सॉलिड बन जाता है, ठीक है, सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। और इसी को ही rocks formed in such a way crust, मतलब हमारी क्रस्ट पे जब ये जो सॉलिड रॉक्स बनती हैं इन्हें कहा जाता है एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक, ठीक है। They have a very fine grained structure, जिसका एग्जाम्पल है बेसाल्ट, ठीक है। The Deccan plateau is made up of basalt rock. अब जो हमारे इंडिया के मैप में बच्चों आपने देखा होगा जो डेक्कन प्लेट्यू है, ये पूरा जो एरिया है ये आ, किससे बना है? बेसल्ट रॉक से बना है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। जो एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक है उसका एग्जाम्पल है बेसल्ट, ठीक है। और एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक किसे कहा जाता है? जो लावा हमारे क्रस्ट पे, हमारे आउटर सरफेस पे निकल कर आ जाता है उसे एक्सट्रूसिव रॉक कहा जाता है, ठीक है।
Sometimes the molten magma cools down deep inside the earth crust. Solid rocks so formed are called intrusive igneous rock. अब कभी-कभी क्या होता है बच्चों, जो मैग्मा होता है, जो मॉल्टन मैग्मा होता है, वो हमारे अर्थ के अंदर ही, हमारे अर्थ के अंदर जो सरफेस होता है वहीं पर ही वो ठंडा होने लगता है, ठीक है, और सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, उसे इंट्रूसिव इग्नियस रॉक कहा जाता है, ठीक है। आप इसको इस सिंपल वे में याद रखो, जो बाहर लावा आ जाता है निकल के और वो सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है ठंडा होके, वो एक्सट्रूसिव इग्नियस कॉल है। और जो इन, अर्थ के इनसाइड में सरफेस पे जो ठंडा हो जाता है, ठीक है, उसको कहा जाएगा इंट्रूसिव इग्नियस रॉक, ठीक है। Since they cool down slowly they form large grains. अब जो हमारे अर्थ के अंदर है, ठीक है, जो अर्थ में हीट वो स्लोली ठंडा होता है और लार्ज ग्रेन्स में फॉर्म करता है, जिसका एग्जाम्पल है ग्रेनाइट, ठीक है। तो इंट्रूसिव इग्नियस रॉक का एग्जाम्पल क्या हुआ, किस तरीके की रॉक्स बनती है, ग्रेनाइट। अब ये जो ग्रेनाइट है इसको हम किस उसमें यूज करते हैं, जैसे grinding stones use to prepare paste powder of spices and grains of grains are made of granite. अब जैसे कि बच्चों आपने ये देखा होगा अपने अपने घरों में कि जिसपे मसाला पीसा जाता है, है ना, जैसे मिर्ची हो गई, टमाटर हो गए और भी कई चीजें, इस पे मसाले पीसे जाते हैं, इसे हिंदी में बटना भी कहा जाता है। ये आप अपनी मदर से पूछ सकते हो घर में, ठीक है। ये ग्रेनाइट रॉक से ही बना होता है, ठीक है। नाउ अब हमारी सेकंड रॉक आती है सेडिमेंट्री रॉक, ठीक है। सेडिमेंट्री एक लैटिन वर्ड है सेडिमेंटम, जिसका मीनिंग होता है सेटल डाउन, ठीक है। अब हम देखते हैं कि आगे क्या होता है। Rocks roll down, crack and hit each other and are broken down into smaller fragments. अब जो रॉक्स होती हैं, जो चट्टानें होती हैं, वो लुढ़क कर, है ना, चटक कर या फिर एक दूसरे से टकरा कर, ठीक है, टूट कर छोटे छोटे टुकड़ों में बढ़ जाती है, छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाती है। These smaller particles are called. अब ये जब छोटे टुकड़ों में टूट जाती है तो इन्हीं को क्या कहा जाता है, इन्हीं पार्टिकल्स को सेडिमेंट्स, ठीक है। जैसे कि आप इस इमेज में देख सकते हो, ये चट्टान है, रॉक है, है ना, ये टूट करके ये नीचे गिर रहे हैं, है ना, जिससे क्या हो रहा है, ये इन्हें कहा जाता है sediment. These sediments are transported and deposited by wind, water etcetera. अब क्या होता है, यही सेडिमेंट्स हवा की, हवा से, ठीक है, या फिर विंड से, विंड से, वाटर से क्या होते हैं, डिपॉजिट हो जाते हैं, ठीक है।
अब यही सेडिमेंट बच्चों जब विंड की और वाटर की हेल्प से डिपॉजिट कर दिए जाते हैं, एक जगह से दूसरी जगह भेज दिए जाते हैं, तो इनको क्या हो जाता है, these loose sediments are compressed and harden. ये दब करके या फिर हार्डन होके, कठोर होके एक लेयर की फॉर्म बनाते हैं, लेयर बनती है इनकी, और फिर ये क्या बनते हैं, ये रॉक्स बनते हैं इनसे, ठीक है। इन्हीं लेयर से एक रॉक बनती है और इस टाइप की रॉक को कहा जाता है सेडिमेंट्री रॉक। जैसे अब ये लुढ़क करके पानी में आ गए, है ना, पानी के सरफेस में आ गए नीचे, तो इनकी ये यहाँ पे इकट्ठे हो गए, इकट्ठे होकर के यहाँ पे ये इनकी जो लेयर है वो रॉक में फॉर्म हुई, ठीक है। और इसी तरह के रॉक को जब ये पूरा रॉक फॉर्म हो जाता है तो इस इन्हीं रॉक्स को कहा जाता है सेडिमेंट्री रॉक, जिसका एक एग्जाम्पल है सैंडस्टोन। अब सैंडस्टोन किससे बना है? रेत के, रेत से ही बना है, है ना। जैसे सैंडस्टोन, जैसे सैंड क्या हो गया, रेत, स्टोन पत्थर, है ना। अब दीज रॉक में also contain fossil of plants. अब इस तरह की जो रॉक्स होती हैं, जो इस तरह के पत्थर होते हैं, ये कंटेन करते हैं fossils of plant, animal and other micro organisms that once lived on them. जैसे आप इस इमेज में देखो बच्चों, यहाँ पे आपको रेत के जैसे रेत होता है, है ना, लेयर होती है, ये उसी तरीके से आपको बना हुआ दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे, है ना। ये इकट्ठी हो गई है यहाँ पे, जिससे ये पूरे पत्थर रॉक जैसा बन गया है, है ना। तो इनके बीच में क्या होता है कि कभी-कभी कुछ ऐसे प्लांट्स एनिमल्स रह रहे होते हैं जिसकी वजह से वो इनमें दब जाते हैं या मर जाते हैं, उनकी जो बॉडी होती है वो इन पत्थरों में आ जाती है, उनका बॉडी का स्ट्रक्चर, ठीक है। अब फॉसिल्स किसे कहा जाता है वो हम आगे देखें। अब जैसे कि बच्चों आपने पहले पढ़ा फॉसिल्स, है ना, जो कि डेड प्लांट्स होते हैं या एनिमल्स होते हैं, वो ट्रैप हो जाते हैं इस तरीके की लेयर ऑफ रॉक में, उन्हें कहा जाता है फॉसिल्स। उन मतलब जो डेड एनिमल्स और प्लांट्स होते हैं उनके स्ट्रक्चर इस तरीके से उस पत्थर पर आ जाते हैं, ठीक है, उन्हीं को फॉसिल्स कहा जाता है। हमारी लास्ट रॉक आती है मेटामॉर्फिक रॉक। अब मेटामॉर्फिक रॉक जो है वो एक ग्रीक वर्ड है, मेटामॉर्फिक एक ग्रीक वर्ड है मेटामॉर्फोज, जिसका मीनिंग होता है चेंज ऑफ फॉर्म, ठीक है, यानी कि किसी दूसरी फॉर्म में उसको चेंज करना, वही हमारी मेटामॉर्फिक रॉक करती है। जैसे इग्नियस रॉक और सेडिमेंट्री रॉक जो होती हैं, सबसे पहले होती बनती है क्या, इग्नियस रॉक। इग्नियस रॉक से ही बनती है सेडिमेंट्री रॉक, ठीक है। अब इन दोनों के मिश्रण से, ठीक है, जब ये दोनों रॉक जो होती हैं वो चेंज करी जा सकती हैं मेटामॉर्फिक रॉक में, ठीक है, किसके अंडर में करी जा सकती हैं, विद ग्रेट हीट और प्रेशर में, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल क्ले होती है, है ना, क्ले को हम किसमें चेंज कर सकते हैं? स्लेट में, ठीक है। यानी चिकनी मिट्टी को हम विद ग्रेट हीट और प्रेशर में कन्वर्ट कर सकते हैं किसमें? स्लेट में, ठीक है। जैसे बच्चों आपको स्लेट पता होगा, ब्लैक कलर की स्लेट होती है, उस पर आप जब छोटे थे तो आप लिखा करते थे चौक से, राइट, वो स्लेट होती है। अब जो लाइमस्टोन होता है यानी कि चूना पत्थर है ना, उसे हम हीट और प्रेशर में के के उसमें ला करके हीट और प्रेशर में हम उसको किसमें कन्वर्ट कर सकते हैं? मार्बल में। मार्बल के आपने फर्श देखे होंगे, है ना, मार्बल के फर्श होते हैं, तो हम लाइमस्टोन से ही उसको मार्बल में चेंज करते हैं, ठीक है। अब बच्चों ये जितनी भी टाइप की रॉक्स होती हैं ये हमारे लिए बहुत यूजफुल होती हैं, ठीक है। Igneous rocks, sedimentary rocks, metamorphic rock. अब आपको ये भी याद रखना है कि इग्नियस रॉक में कौन कौन सी ये आते हैं, ग्रेनाइट, स्कॉरिया, प्यूमिस, ठीक है। और सेडिमेंट्री में सैंडस्टोन, लाइमस्टोन, शेल, और मेटामॉर्फिक में मार्बल, स्लेट, ठीक है। इस ये सारे आपको यहाँ पे याद करने हैं। The hard rocks are used for making roads, houses. अब जो हार्ड रॉक्स होते हैं, जो काफी कठोर चट्टाने पत्थर होते हैं, वो हम यूज करते हैं क्या बनवाने में? रोड्स, हाउसेस, बिल्डिंग्स, ठीक है। यू यूज स्टोन्स. अब कुछ ऐसे गेम्स भी होते हैं जिसमें हम स्टोन्स का यूज करते हैं, पत्थरों का यूज करते हैं, जैसे कि एग्जाम्पल में दिया गया है आपको सेवन स्टोन्स, जिसे कहा जाता है पिट्ठू गेम, ठीक है। फिर होता है हॉपस्कॉच, जिसे हम कहते हैं स्टापू, आपने खेला होगा। एंड फाइव स्टोन्स, इसमें हम गिट्टी, जो गिट्टियां होती हैं इनको इकट्ठा करके इस तरीके से खेलते हैं, राइट। अब जैसा कि बच्चों हमने पढ़ा कि जो रॉक्स होती है हमारे लिए यूजफुल होती हैं। अब जो रेड फोर्ट है वो किससे बना है? रेड सैंडस्टोन से बना है, ठीक है। और जो ताजमहल है वो वाइट मार्बल से बना गया है, ठीक है। One type of rock that changes to another type under certain conditions in a cyclic manner. अब बच्चों ये जितने भी रॉक्स हैं एक दूसरे के अंदर आ, मतलब एक दूसरे के अंदर चेंजेस करते रहते हैं, ठीक है। इसी साइक्लिक मैनर को this process of transformation of the rock from one to another, तो इसको कहा क्या जाता है? रॉक साइकिल, ठीक है। मतलब ये एक दूसरे के साइकिल में ये पूरे चलते रहते हैं, ठीक है, जिसे हम आगे पूरा डिटेल में समझेंगे।
ओके, तो अब जैसे कि बच्चों आप पढ़ चुके हो कि जो मॉल्टन मैग्मा है हमारे अर्थ के सरफेस में, है ना, तो वो ठंडा होकर क्या हो जाता है, सॉलिडिफाई हो जाता है, जिससे कि बनती है इग्नियस रॉक, ठीक है। अब इन्हीं इग्नियस रॉक से जब ये टूट जाती हैं, जब ये इग्नियस रॉक ब्रोक हो जाती हैं स्मॉल छोटे छोटे पार्टिकल्स में, तो इनको ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है, डिपॉजिट कर दिया जाता है एक जगह से दूसरी जगह पे, तो इससे क्या बनती है, सेडिमेंट्री रॉक। अब यही इग्नियस और सेडिमेंट्री रॉक हीट और प्रेशर के अंडर में आकर के चेंज हो जाती हैं मेटामॉर्फिक रॉक में, ठीक है। अब this molten magma again can cool down and solidify into igneous rock. अब दोबारा से जब मेटामॉर्फिक रॉक मेल्ट होने लग जाती है, पिघलने लग जाती है, तो वो मैग्मा में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है। और वही मैग्मा फिर दोबारा से वॉल्केनो वॉल्केनो के उससे बाहर आ जाता है लावा बन के, एंड then दोबारा से वही दोबारा से वही कूल डाउन होता है, देन वो सॉलिड बन जाते हैं, सॉलिड बन के वो इग्नियस रॉक बन जाती हैं। तो ये जो साइकिल है रॉक साइकिल, ये पूरा चलता रहता है। अब जैसे कि आप इस इमेज में देख सकते हो बच्चों, ये क्या है, मैग्मा, ठीक है। जब ये पिघलता है तो under heat and high pressure, तो ये क्या होता है, बाहर आता है। बाहर आने के बाद ये क्या बनाते हैं, इग्नियस रॉक बनाते हैं, ठीक है। दो टाइप की होती है, इंट्रूसिव जो कि अर्थ के सरफेस में इनसाइड में ही ठंडा होता है उसे इंट्रूसिव कहा जाएगा, और जो बाहर आकर के ये जो बाहर आ जाते हैं इसे कहा जाता है एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक, राइट। फिर वेदरिंग और इरोजन के उसमें कांटेक्ट में आकर के ये क्या हो जाते हैं, छोटे छोटे टुकड़ों में टूट के नीचे गिरने लग जाते हैं और इनको ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है अंडर वाटर, ठीक है, पानी के अंदर, जिसे कहा जाता है इन छोटे पार्टिकल्स को जब ये इसमें डिपॉजिट कर दिए जाते हैं सेडिमेंट। फिर यही सेडिमेंट्स एक लेयर बनाते हैं और इन्हीं लेयर से बनती है एक रॉक जिसे कहा जाता है, मतलब उन्हीं लेयर्स का सीमेंटेशन एंड कॉम्पैक्शन होता है जिसे कहा जाता है सेडिमेंट्री रॉक। अब इन्हीं सेडिमेंट्री रॉक और इग्नियस रॉक जो होती हैं वो अंडर हीट और प्रेशर में, ठीक है, अंडरग्राउंड में मेटामॉर्फिक में कन्वर्ट हो जाती हैं। फिर जब बहुत ज़्यादा हीट और प्रेशर दोबारा से बढ़ने लगता है तो यही मेटामॉर्फिक रॉक मेल्ट हो जाती हैं, पिघलती हैं, अगेन वो दोबारा से मैग्मा क्रिएट करती हैं, फिर वॉल्केनो होता है, देन वो लावा बाहर आता है। तो ये जो साइकिल है ये पूरा चलता रहता है, ठीक है। ओके बच्चों, अब हम यहाँ पे जल्दी से एक क्विक रिवीजन करेंगे। जब मेटामॉर्फिक रॉक मेल्ट हो जाती है तो वो मैग्मा क्रिएट करती है, ठीक है, उससे क्या होता है, वॉल्केनो, ज्वालामुखी फटता है, ठीक है। उसके बाद जब वही मैग्मा बाहर आकर के, मतलब जब वो बाहर आता है तो वो क्या होता है, ठंडा हो जाता है, है ना, सॉलिडिफाई सॉलिड में कन्वर्ट हो जाता है, एंड देन उन्हीं सॉलिड को क्या कहा जाता है, extrusive igneous rock. Igneous rock बनती हैं जो जब वो बाहर आती है, ठीक है, जब वो कूल डाउन होता है अर्थ के आउटसाइड में, बाहर आके जब ठंडा होता है तो उससे कहा जाता है एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक। और वही मैग्मा जब हमारे अर्थ के अंदर ही स्लोली स्लोली ठंडा होता है, वो बाहर नहीं आता है, कई बार वो अर्थ के अंदर ही, ठीक है, अर्थ के सर्फेस के अंदर ही वो ठंडा होता है, तो उसे कहा जाता है इंट्रूसिव इग्नियस रॉक, ठीक है। अब यही इग्नियस रॉक जैसे कि चट्टानें बन जाती है बड़ी बड़ी, राइट, तो ये वेदरिंग और इरोजन की वजह से ये टूट के गिरने लग जाती हैं, जिन्हें कहा जाता है सेडिमेंट, ठीक है। और ये हवा और पानी की मदद से इनको ट्रांसफर कर देती हैं एक जगह से दूसरी जगह पे, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, इनकी कॉम्पैक्टिंग एंड सीमेंटिंग होती है, ठीक है। जो ये सेडिमेंट्स होते हैं ये पानी में इनको डिपॉजिट कर दिया जाता है, ठीक है, अंडरग्राउंड, अंडर वाटर, ठीक है। तो जब पानी में ये इकट्ठे होते हैं, इनकी एक लेयर बनती है, इन्हीं लेयर से एक रॉक बनती है, एक पत्थर बनता है, जिन्हें कहा जाता है सेडिमेंट्री रॉक, ठीक है। अब बच्चों क्या होता है, हीट और प्रेशर में आकर के ये जो सेडिमेंट्री और जो इग्नियस रॉक होती है वो किसमें चेंज हो जाती है, मेटामॉर्फिक रॉक में, ठीक है। जो हमारी थर्ड रॉक्स बनती हैं वो होती है मेटामॉर्फिक रॉक। उसके बाद ये जो मेटामॉर्फिक रॉक होती हैं ये भी बहुत ज़्यादा हीट और प्रेशर की वजह से, ठीक है, अर्थ के हमारे सरफेस में ये मेल्ट होने लग जाती हैं, ठीक है। जब ये मेल्ट होती हैं तो ये क्या बनाती है, मैग्मा, ठीक है। और मैग्मा जब बनता है वो दोबारा से वोल्केनो होता है, राइट, ज्वालामुखी पड़ता है, फिर से उसमें से लावा बाहर आता है, वो ठंडा होता है, वो इग्नियस रॉक में कन्वर्ट होता है। तो ये जो पूरा साइकिल है, रॉक साइकिल, ये चलता रहता है, ठीक है। ओके, तो बच्चों जैसे कि आपने रॉक्स के बारे में पढ़ा तो हमारा सेकंड टॉपिक क्या था, मिनरल्स, ठीक है। अब जितनी भी रॉक्स होती हैं ये हमको, हाँ, शुरू में ही हमने देखा था कि जो रॉक्स होती हैं वो किससे बनी होती है, मिनरल्स से बनी होती है, different type of, right. Minerals are naturally occurring substance which have certain physical properties और डेफिनेट केमिकल कॉम्पोजिशन. अब जो मिनरल्स होते हैं वो हमें नेचुरली मिले हुए होते हैं, ठीक है, जो हमें प्रकृति से मिले हुए होते हैं, ठीक है। अब वो आ, उनमें क्या होता है, which have certain physical properties होती हैं कुछ, और कुछ होती है केमिकल कॉम्पोजिशन। अब यही मिनरल्स हमारे ह्यूमन काइंड के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि हम इनको यूज़ करते हैं एज फ्यूल्स में, ठीक है। कुछ को किस में यूज़ किया जाता है, फ्यूल्स के रूप में, जैसे for example coal, natural gas and petroleum.
ठीक है। They are also used in industries, इनका इंडस्ट्रीज में भी यूज किया जाता है। For example iron, aluminium, gold, uranium etcetera. In medicine, in fertilisers, सब जगह मिनरल्स का यूज किया जाता है, इसीलिए हमारे ह्यूमन काइंड के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अब जो मिनरल्स होते हैं, जैसे डिफरेंट टाइप के मिनरल्स होते हैं like quartz, gold, diamond, silver, right, magnetite, copper, mica, तो ये सारे आपको याद रखने हैं, ठीक है।
Do like, share and subscribe and keep watching. Thank you.